Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक कलेक्टिव रीडिंग लेकर आई हूँ। अगर आप एक रिलेशनशिप में हैं और आप ये समझ नहीं पा रहे हैं कि जो ये रिलेशनशिप ख़राब हुआ इसमें कौन ज़िम्मेवार है, किसकी गलती है और किस हद तक की गलती है, क्या ऐसी गलतियाँ हो गई हैं और इन गलतियों पर किस तरह से नियंत्रण पाना चाहिए, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग एक कलेक्टिव रीडिंग रहने वाली है, तो इसमें बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी। जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप प्लीज़ उन्हीं एनर्जी को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, किसी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप में हैं, या फिर अभी-अभी आपका ब्रेकअप हुआ है, आज की रीडिंग आपके साथ डेफिनेटली रेजोनेट करेगी। सो, आज की रीडिंग का टॉपिक है कि Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है। सो, आज की रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के साथ रेजोनेट करने वाली है, तो यहाँ पर मैं किसी भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूँगी। आइए जानते हैं Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है। आइए जानते हैं Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है। आइए जानते हैं Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है। Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है, आइए जानते हैं। सो, पहला कार्ड है सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है, then is four of swords का कार्ड है, then is three of swords का कार्ड है। The next card over here is death slash rebirth का कार्ड है। The next card is the hanged man का कार्ड है and bottom of the deck पर यहाँ पर फोर ऑफ वैंड्स का कार्ड है। आइए अब हम दूसरे डेक से चेक करते हैं Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है। आइए जानते हैं Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है। Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है, आइए जानते हैं। यहाँ पर एस ऑफ वैंड्स का कार्ड है, यहाँ पर द लॉर्ड ऑफ शैडोज का कार्ड है। The next card over here is queen of wands का कार्ड है। The next card over here is eight of chalices का कार्ड है। The next card over here is page of pentacles का कार्ड है and bottom of the deck पर टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड है। ओके, सो Iss Relationship में किससे और क्या गलती हो रही है, आइए डिटेल में जानते हैं।
उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ, इस दिवाली पर मैंने कुछ रिचुअल्स रखे हैं। उन रिचुअल्स के बारे में आपको कम्युनिटी टैब पर पता लग जाएगा। कल से कुछ रिचुअल्स स्टार्ट हो जाएंगे, कुछ परसों से हैं, कुछ दिवाली वाले दिन से हैं। तो अगर आप अपना कोई रिचुअल बुक करना चाहते हैं, आप वो कम्युनिटी टैब पर पोस्ट देखिए और उसके बाद अकॉर्डिंगली आप मुझे WhatsApp पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर स्क्रीन पर फ्लैश होगा। ओके, मैसेज करना है, कॉल नहीं करनी है। मैंने ये चीज़ भी देखी है, रात को बारह बारह बजे भी आप कॉल करना शुरू कर देते हैं। एटलीस्ट इतनी समझ तो होनी चाहिए कि वर्किंग आवर्स भी कुछ होते हैं। ऐसा तो नहीं है ना रात को बारह बजे भी मैं कॉल पिक करूँगी, ठीक है। सो आइए अब बात करते हैं। देखिए, Iss Relationship में आप जो चीज़ें अपने पार्टनर से चाह रहे हैं ना, वो चीज़ें एक्सपेक्ट करना आपके बिहाफ पर बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि आप अपने पार्टनर से प्यार करते हैं और आप अपने प्यार के बदले उनसे ये चाह रहे हैं कि वो Iss Relationship में स्टैंड लें आपका, ठीक है। लेकिन मैं फिर भी आपको ये चीज़ कहूँगी कि इस मोमेंट पर आप जिस तरह की एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं ना, वो गलत है। क्यों? एक पॉइंट पे मैं ये कह रही हूँ कि बिल्कुल सही है, दूसरे पॉइंट पर मैं ये कह रही हूँ कि ये गलत है। उसका रीज़न ये है कि अब आपके पार्टनर ना पहले जैसी स्ट्रेंथ की एनर्जीज में बिल्कुल भी नहीं है। आपके पार्टनर की कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन हो चुकी है। आपके पार्टनर पूरे तरीके से बदल गए हैं, वो अपने विजडम का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, उनकी सोच समझ जो है वो उनका साथ नहीं दे रही है। आप इस वजह से उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं क्योंकि आप उनकी जो एनर्जीज़ हैं उन्हें नॉर्मल एनर्जीज़ की तरह ले रहे हैं। आपको पहले से पता है कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा समझदार हैं और जब वो अपने बारे में इतनी सारी चीज़ें सोच सकते हैं तो उन्हें Iss Relationship के बारे में भी सोचना चाहिए ना। तो आपसे गलती ये हो रही है कि आप ये सोच रहे हैं कि आपके पार्टनर की एनर्जीज़ पहले जैसी हैं, जबकि आपके पार्टनर की एनर्जीज़ पहले जैसी बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, आपको और आपके पार्टनर को अपने अपने बिहाफ पर अपना अपना दुख बहुत ज़्यादा बड़ा लग रहा है। आपको ऐसा लग रहा है कि जो कुछ भी आपके पार्टनर ने आपके साथ किया वो बहुत गलत था। जब मैं ये स्टेटमेंट पास कर रही हूँ तो आप में से कुछ लोग ये भी कहेंगे तो मैम क्या वो सही था? मैंने ये ऐसा बिल्कुल नहीं कहा, आपके पार्टनर ने बिल्कुल गलत किया है आपके साथ, आपके प्यार को ठुकराया, आपके लिए स्टैंड नहीं लिया, आपके दर्द को नहीं समझा, आपको किसी तरीके का क्लोजर नहीं दिया और एकदम से आपके पार्टनर अचानक से चेंज हो गए।
लेकिन जब ये टर्न ट्विस्ट आया ना, तो उसमें आपके पार्टनर की एनर्जीज में भी परिवर्तन आया और आज के टाइम पर आपके पार्टनर भी एक सफरिंग स्टेट पर हैं। तो ना तो आप अपने पार्टनर के दुख को समझ रहे हैं, ना आपके पार्टनर आपके दुख को समझ पा रहे हैं। आपके पार्टनर गिल्ट की एनर्जीज में तो हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, उन्हें पछतावा होता है, लेकिन सिर्फ पछतावा होने से कुछ नहीं होता है ना, एक्शन भी तो लेना पड़ता है। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ज़रूरत से ज़्यादा समझदार हैं और कमेंट सेक्शन में आकर कुछ ऐसे कमेंट्स करते हैं कि जो दूसरे लोग चीज़ों को समझने की कोशिश कर भी रहे होते हैं ना, उस पर भी एक क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं। तो उन समझदार लोगों को हाथ जोड़कर ये विनती है कि आप अपने रिश्ते के लिए अगर इतने ज़्यादा समझदार हैं तो आपको tarot रीडिंग्स नहीं देखनी चाहिए। आप जो लोग ऐसे हैं ना कि उन्हें अपने रिश्ते को समझने की लालसा है, जो समझना चाह रहे हैं, आप उन्हें मौका दीजिए, ठीक है। एंड, uh, एक और कमेंट था, बहुत लंबा चौड़ा कमेंट था, मुझे याद नहीं है, बट, uh, कुछ कुछ उस चीज़ के अका-, कुछ कुछ उस कमेंट के रेलेवेंट मैं आपसे बात करूंगी। किसी ने कुछ अध्यात्म के बारे में कोई चीज़ लिखी थी, स्पिरिचुअलिटी के बारे में चीज़ लिखी थी। देखिए, पहली बात तो यह है कि जो स्पिरिचुअलिटी होती है ना, वो अपने आप में इनकलकेट करना बहुत डिफिकल्ट होता है। मतलब आप अपनी एनर्जीज को ही नहीं बदल पाते हैं। स्पिरिचुअल इंसान वो है जिसको किसी के आने से कोई खुशी ना मिले, किसी के जाने का कोई गम ना हो, ठीक है, जिसके लिए सुख भी एक भाव हो और दुख भी एक भाव हो, जिसके लिए दुखों पर एक क्वेश्चन मार्क ना हो, ठीक है। जब आपको क्वेश्चन मार्क है अपने दुखों पर कि ऐसा आपके साथ क्यों हुआ और आप अपने दुखों को रिवर्स करना चाह रहे हैं, तो वो स्पिरिचुअलिटी नहीं होती है। तो पहले अध्यात्म की एक पूरी अच्छी सी डेफिनेशन समझ कर आइए, उसे अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस करके आइए, ठीक है। दुख और सुख कुछ नहीं है, सिर्फ आपका नजरिया है चीजों को लेकर, ठीक है। वहां तक का जब लेवल आता है तब आपकी जो अध्यात्म की एनर्जी होती है वो दूसरों की एनर्जीज को इफेक्ट कर पाती है। आप ये कहते हैं ना, हम अपने पार्टनर को बदल क्यों नहीं पा रहे हैं, आप अपने पार्टनर को इस वजह से नहीं बदल पा रहे हैं क्योंकि आपका अपना एनर्जी का स्तर उतना ऊंचा नहीं है। अगली बार से जब भी कोई ऐसे कमेंट्स होंगे ना, ज़रूर मैं उसका स्क्रीनशॉट स्क्रीन पर लगाऊंगी ताकि आप लोग भी देख पाएं कि किस लेवल तक लोग चीज़ों को सोचते हैं और किस डिफरेंट एंगल, डिफरेंट टेंजेंट पर सोचते हैं, ठीक है। Okay, the next thing is that आपके पार्टनर इस टाइम पर बहुत ज़्यादा आइसोलेटेड है और आइसोलेटेड ऐसा नहीं है कि कोई नहीं है उनके आसपास, उनके आसपास एक ही पर्टिकुलर पर्सन है जो कि ये थर्ड पार्टी एनर्जी है, जो अच्छे तरीके से आपके पार्टनर को वो समझाने की कोशिश कर रही है जो ये थर्ड पार्टी चाहती है कि आपके पार्टनर समझें, ठीक है। तो यहाँ पर अब जो ये प्रॉब्लम चल रही है उसकी जो जड़ है वो कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी एनर्जी है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर अपनी हेल्थ पर भी सफ़र कर रहे हैं। आपके पार्टनर की हेल्थ कोई खास अच्छी नहीं है, ठीक है। आपके पार्टनर इमोशनली ड्रेन हो रहे हैं, फिजिकली ड्रेन हो रहे हैं, फाइनेंशियली भी उन्हें कोई ना कोई क्राइसिस ज़रूर है। तो अब आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर सिर्फ आपके लिए स्टैंड नहीं ले रहे हैं, बाकी उनकी ज़िंदगी के अंदर सब चीज़ें हैपनिंग चल रही हैं। अब जब ये सोच है ना आपकी, तो यहाँ पर आपकी सबसे बड़ी गलती बनती है आपकी ये सोच। आपके पार्टनर आपके हार्ट चक्रा पर डेफिनेटली वाइब्रेशन सेंड कर रहे हैं, ठीक है, और उस वाइब्रेशन को आप कहीं ना कहीं अनदेखा करते हैं। नहीं तो आपको ऐसा लगता है कि ये वाइब्रेशन आपको इस वजह से महसूस हो रही है क्योंकि जो आपके पार्टनर है ना वो आपके दिल से नहीं बाहर जा पा रहे हैं, तो आपको ऐसा फील हो रहा है कि आपके पार्टनर आपको याद कर रहे हैं। एक्चुअली यहाँ पर बहुत अलग-अलग तरह की एनर्जीज हैं। The reason, क्योंकि ये एक जनरलाइज्ड एनर्जीज हैं। जब मैं personal reading के लिए कहती हूँ, कई लोग ये भी कहते हैं मैम आपने प्रॉब्लम तो बता दी, उसका सॉल्यूशन तो नहीं बताया। जो लोग पर्सनली मेरे पास आते हैं ना, उन्हें मैं सॉल्यूशन भी डेफिनेटली बताती हूँ। हर किसी के लिए यूनिवर्सल सॉल्यूशन नहीं है। किसी के पेट में दर्द है, किसी के सिर में दर्द है, किसी की लातों में दर्द है, टांगों में दर्द है, तो उस हिसाब की मेडिसिन लेते हैं ना आप। ऐसे ही होता है, डॉक्टर सबको एक ही जैसी मेडिसिन तो नहीं दे देता है। किसी का ये भी कमेंट था कि मैम आप हमें रेमेडी तो नहीं बता रही हैं। डार्क एनर्जीज के साथ आप खुद कभी डील नहीं कर सकते हैं। अगर आप डील करने की कोशिश कर रहे हैं तो प्लीज़ मुझे WhatsApp कीजिएगा, मैं आपको कुछ ऐसे नंबर्स फॉरवर्ड करूंगी जिन्होंने ये डील करने की कोशिश की है और आज वो लोग अपनी ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं, ठीक है। डार्क एनर्जी हमेशा बैकफायर करती है, वहां पर आपको एक प्रोफेशनल की ज़रूरत होती ही होती है। The other thing, जहां पर स्पेल वर्क है वहां पर उस एनर्जी को कट करना है, अगर आपको आता है वेल एंड गुड, वो रेमेडी हो जाती है। नहीं आता है आपको तो वो आप नया तरीके से सीख नहीं सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर आपके अपने चक्रास की बैलेंसिंग भी चाहिए होती है, ठीक है। जहां पर मैनिपुलेटिव एनर्जी एक ब्लॉकेज का काम करती है, वहां पर आपको सामने वाले पर्सन के चक्रास को देखना पड़ता है कि कौन सा चक्रा इम्बैलेंस्ड है, उस तरीके की रेमेडी होती है। तो मैं सबको एक जैसी यूनिवर्सल रेमेडी कैसे बता सकती हूँ? जो कमेंट करते हैं प्लीज मुझे इस बात का जवाब जरूर दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। Iss Relationship को लेकर बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग की एनर्जीज हैं, मिसकंसेप्शंस हैं आपके दिमाग में, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा है यहाँ पर 101% आपके पार्टनर गलत हैं, लेकिन आपके पार्टनर ही सिर्फ गलत नहीं है। यहाँ पर 70% गलती इस थर्ड पार्टी एनर्जी की है और 30% गलती आपके पार्टनर की है, और वो भी स्टार्टिंग में हुई थी, उसके बाद तो आपके पार्टनर को गलती करने का मौका ही नहीं मिला।
आज के टाइम पर आपके पार्टनर बहुत ही ज़्यादा इल्यूजनरी एनर्जीज में हैं। ये उनकी गलती है कि वो अपनी एनर्जीज को नहीं समझ पाते हैं, वो गलत इंसान पर भरोसा कर रहे हैं, बट वो समझ कैसे पाए कि वो इंसान गलत है, क्योंकि वो पर्सन इस टाइम पर उनका गाइड बना हुआ है। मतलब जो थर्ड पार्टी एनर्जी है वो इस टाइम पर उनकी गाइड है, उन्हें गाइडेंस दे रही है। तो आपके पार्टनर उस पर्सन के ऊपर शक किस तरह से कर सकते हैं? तो यहाँ पर इस रिलेशनशिप में एनर्जी का गैप बहुत ज़्यादा है आपके पार्टनर और आपके बीच में, ठीक है। तो गलती कहीं ना कहीं आप दोनों से हो रही है, लेकिन इस गलती को रेक्टिफाई आप कर सकते हैं, आपके पार्टनर नहीं कर सकते हैं। अब कई लोग ये भी कहेंगे मैम गलती भी वो करें और सॉल्यूशन भी हम उन्हें करके दें, ऐसा तो नहीं चलता है। देखिए हर किसी की अपनी अपनी जर्नी है। कई बार आप किसी कॉमन कार्मिक सिचुएशन का शिकार हो जाते हैं, कई बार आप ट्विन फ्लेम जर्नी में होते हैं, कई बार आप सोलमेट जर्नी में होते हैं, तो उसके हिसाब से अलग अलग तरीके से आपको ट्रिगर्स कहीं ना कहीं मिल रहे होते हैं, ठीक है। तो उस पर्सपेक्टिव से भी चीज़ों को सोचा कीजिए। तो नेक्स्ट is hanged man का कार्ड है। आप अपनी जगह पर अटके हुए हैं, आपके पार्टनर अपनी जगह पर अटके हुए हैं। आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि आप ये चाह रहे हैं कि आपके पार्टनर ने जो कुछ किया वो उस चीज़ के लिए माफ़ी मांगे, वो आपको बताएं कि उन्होंने आपके साथ गलत किया। वो बताएंगे तो तब ना जब उन्हें खुद समझ आएगी कि उनसे कहाँ गलती हुई और किस तरह से गलती हुई, किस तरह से उनकी एनर्जीज के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन हुई। जब इस चीज़ की समझ आपके पार्टनर के अंदर होगी तभी तो वो ये चीज़ आपसे शेयर करेंगे। यहाँ पर जहाँ आप अटके हैं ना, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के नाम पर आप ईगो शो कर रहे हैं ना, जहाँ पर वहाँ पर आप ईगो शो करते ही रह जाएंगे, क्योंकि आपके पार्टनर की लाइफ के अंदर कुछ कॉम्प्रोमाइजिंग एनर्जीज हैं जिन एनर्जीज को आपके पार्टनर को अपनाना पड़ रहा है। कॉम्प्रोमाइजिंग एनर्जीज मतलब ये थर्ड पार्टी जहां पर चाह रही है ना कि आपके पार्टनर यहाँ पर हाँ बोल दें, इस थर्ड पार्टी को मैरिज के लिए हाँ बोल दें, इस थर्ड पार्टी के अकॉर्डिंग मैरिज के लिए हाँ बोल दें, इस थर्ड पार्टी के साथ अपने बच्चे प्लान कर लें, या कुछ ऐसे अलग अलग सिचुएशंस है ना। कई लोग मैरिड हैं, कई लोग अनमैरिड हैं, कई लोग कई लोगों के केस में बाहर की थर्ड पार्टी है, कईयों के केस में घर की थर्ड पार्टी है। तो जो कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन है ना, उसकी तरफ को आपके पार्टनर निरंतर बढ़ते जा रहे हैं और आपको अपनी ईगो स्लैश यहाँ पर सेल्फ रिस्पेक्ट की पड़ी है। ये रिश्ता यहीं पर अटका रह जाएगा, आप यहीं पर खड़े रह जाएंगे, आपके पार्टनर को आगे बढ़ना पड़ जाएगा। मुझे पता है कि आज शब्द मैं जो चूज कर रही हूँ बहुत ही क्लियर और कईयों को तो रूड भी लगेंगे। उसका रीज़न ये है कि जब भी मैं थोड़ा सा सॉफ्ट होती हूँ ना, जब भी मैं अपने रीडिंग्स को बहुत लाइटली इस टर्म्स में लेकर चलती हूँ कि हाँ चलो मुझे आपको समझाना है या मुझे आपको एनर्जीज बतानी है, तो मैं आपको बताती हूँ। आपके कमेंट्स ऐसे होते हैं ना, अगर कोई इंसान इंट्यूटिवली आपके लिए कोई चीज़ लेकर आ रहा है, आप उस पर्सन के एफर्ट्स को कभी भी उसकी सराहना नहीं करते हैं, बल्कि आपको उस चीज़ को जज करना होता है। आपकी जजमेंट से मुझे एक परसेंट का भी फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बुरा लगता है जो लोग अपने लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर मुझसे गाइडेंस सीख कर रहे हैं, जो सीख करने की कोशिश कर रहे हैं, जो समझना चाहते हैं, ठीक है। तो उन लोगों को प्लीज़ स्पेस दीजिए। बाकी आप लोग शुगर कोटेड रीडिंग्स पर जाइए और बहुत सारी रीडिंग्स मिलेंगी, आप ऑलरेडी देख कर भी आए होंगे, तो आप वहाँ पर प्लीज़ स्विच कर लीजिए, ठीक है। मैं शुगर कोटेड रीडिंग नहीं दूंगी, जो सच है वही बताऊंगी और सही शब्दों में बताऊंगी, ठीक है। द नेक्स्ट थिंग is, यहाँ पर सबसे बड़ी गलती ये हो रही है आपसे कि आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर ने अपनी डायरेक्शन अपनी मर्जी से चेंज कर ली है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपके पार्टनर की डायरेक्शन तो चेंज हुई है, लेकिन इस डायरेक्शन चेंज पर इस थर्ड पार्टी की पूरी नज़र बनी हुई थी। इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर की एनर्जी को चेंज करके इस डायरेक्शन को चेंज किया है। इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर की एनर्जी पर नजर रखकर इस एनर्जी को चेंज किया है। आपके पार्टनर क्या करने की कोशिश कर रहे हैं उस पर आज भी इस थर्ड पार्टी की नज़र बनी हुई होती है। आपके पार्टनर कहीं आपकी तरफ बढ़ने की कोशिश तो नहीं कर रहे हैं, आपके पार्टनर कोई ऐसा स्टेप उठाने की कोशिश तो नहीं कर रहे हैं जिससे कि आप दोनों रीयूनियन की एनर्जीज में चले जाएं। उस चीज़ पर इस थर्ड पार्टी की नज़र बनी हुई है। जो पर्सन इतना अलर्ट है, जिसने एक बार आपके पार्टनर की एनर्जीज को कॉन्कर कर लिया, उसे कंट्रोल कर लिया, तो आप क्या सोचते हैं कि वो पर्सन आपके पार्टनर को एकदम से ऐसे ही जाने देगा? ऐसे तो नहीं हो सकता ना। तो यहाँ पर आप ये सोच रहे हैं कि आपके पार्टनर ही आपके पास नहीं आना चाहते हैं, वो तो अलग-अलग रास्ते ढूंढते हैं, कुछ रास्ते उन्हें मिलते भी हैं, उस पर चलने की कोशिश भी करते हैं, लेकिन सिचुएशन फिर वहीं की वहीं आपके पार्टनर के लिए आकर खड़ी हो जाती है, ठीक है। Iss Relationship में आप अपने पार्टनर से एक मैच्योर मूव एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो मैच्योरिटी वाला मूव आपके पार्टनर की तरफ से नहीं आ सकता है। तो ये एक्सपेक्टेशन का जो अपना लेवल है वो लो कर देंगे अगर आप, और मैच्योरिटी से आप सोचेंगे कि ये रिश्ता आप किस तरह से चैनलाइज करना चाहते हैं, तो आपको रास्ता नजर आ जाएगा, सारा सच आपके सामने बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर मैच्योरिटी किसी को तो दिखानी पड़ेगी, या तो आपको या फिर आपके पार्टनर को। यहाँ पर आपके पार्टनर मैच्योरिटी तो नहीं दिखा सकते हैं, तो आप अगर अपने इस रिलेशनशिप पर एक अपर हैंड बनाना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है, नहीं बनाना चाहते तो भी आपकी मर्जी है। लेकिन रिश्ते में कई लोगों को क्लोजर नहीं मिलता है, रिश्ते में क्या हुआ वो समझ नहीं आता है, गलती किसकी है वो समझ नहीं आता है, तो उस चीज़ पर क्लैरिटी आज मैं आपको दे रही हूँ, ठीक है।
यहाँ पर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर ने आपसे मूव ऑन कर लिया है, इमोशनली वो आपसे डिटैच हो गए हैं और वहाँ पर आपके पार्टनर को ये लगता है कि आपने अपनी लाइफ का कोई नया पाथ चूज कर लिया है, आप अपनी लाइफ में अपने पार्टनर के बिना बहुत ज़्यादा खुश हैं। ठीक है, तो ना तो खुश आप हैं ना आपके पार्टनर हैं, ब्लेम गेम खेल रहे हैं, आप अपने पार्टनर को ब्लेम करते जा रहे हैं, आपके पार्टनर आपको ब्लेम करते जा रहे हैं। यही इस रिश्ते की सच्चाई है फिलहाल तो। तो गलती दोनों साइड से हो रही है और इस चीज़ का फायदा कौन उठा रहा है? Third party energy. Third party इस चीज़ का फायदा उठा रही है। आपके पार्टनर आपको प्रपोजल देना चाहते हैं, आप चाह रहे हैं ना कि आपके पार्टनर अपने दिल की बात खुलकर आपके सामने रखें, बिल्कुल वो रखना चाहते हैं, इसमें कोई डाउट वाली बात ही नहीं है, लेकिन वो मौका उन्हें नहीं मिल रहा है। वो आपको एक प्रैक्टिकल कमिटमेंट देना चाहते हैं, लेकिन वो मौका आपके पार्टनर को नहीं मिल रहा है। इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, उनकी एनर्जीज को बाउंड इस तरीके से किया जा रहा है। ठीक है, आपके पार्टनर की एक गलती ज़रूर रही कि जब वो इस थर्ड पार्टी के कांटेक्ट में आए या ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को थोड़ा बहुत भी आपके अगेंस्ट बोलने की कोशिश कर रही थी, या फिर ये जो थर्ड पार्टी है आपके पार्टनर को बहलाने फुसलाने की कोशिश कर रही थी, तब आपके पार्टनर ने उस चीज़ पर क्लैरिटी से आपसे बात नहीं की, और अगर आपसे बात की थी तो जो भी एडवाइस आपने दी वो उस टाइम पर आपके पार्टनर ने नहीं मानी। यहाँ उनकी वो थर्टी परसेंट की गलती हुई है। उसके बाद तो ये रिलेशनशिप इस थर्ड पार्टी के हाथ में आ गया और उसी तरीके से ये रिलेशनशिप चल रहा है। आज के टाइम पर आप भी Iss Relationship को लेकर बर्डन फील करते हैं। आपको ऐसा लगता है कि सारी जो जिम्मेवारी है वो आप ही के कंधों पर आकर पड़ गई है, आपको ही इस रिलेशनशिप के बारे में गाइडेंस दी जाती है, आपको ही कहा जाता है कि आपको ये कर लेना चाहिए, आपको वो कर लेना चाहिए, जबकि इस रिश्ते को तो आपके पार्टनर ने नहीं निभाया। आपके पार्टनर को भी इसी तरीके से बर्डन फील होता है कि वो बहुत कुछ अच्छा करना चाहते हैं इस रिलेशनशिप के लिए, लेकिन वो कर नहीं पा रहे हैं। जब भी वो अपनी मंजिल तक पहुंचने की कोशिश करते हैं उनका पैर दोबारा से स्लिप हो जाता है और फिर उन्हें अपनी लाइफ की हर एक चीज़ को दोबारा से इकट्ठा करना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पर एक दूसरे की भावनाओं को भी आप लोग नहीं समझ पा रहे हैं। तो गलती एक से नहीं दोनों से हो रही है और यहाँ पर बहुत सारे केसेस में डार्क एनर्जी का इम्पैक्ट है। आपको ऐसा लग रहा है कि अपनी डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए आपके पार्टनर ने आपके डिज़ायर्स पर एक कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया, आपको पीछे छोड़ दिया और आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आपकी इच्छाओं को पूर्ण नहीं किया, तो अब शायद आप उन्हें कोई मौका नहीं देना चाहते हैं। ये जो एनर्जी गैप, ये डार्क एनर्जी इफेक्ट की वजह से क्रिएट हुआ है या फिर स्पेल वर्क की वजह से क्रिएट हुआ है, ये चीज़ आप दोनों में से कोई भी खुले दिमाग से नहीं समझ पा रहा है। एक्शन से, एक दूसरे के एक्शन से इस रिलेशनशिप का फैसला आप दोनों ही अपने अपने लेवल पर कर रहे हैं। ठीक है, तो ये गलतियां हो रही हैं Iss Relationship में। अगर आपको लगता है कि हाँ ये एनर्जी आपके साथ रेजोनेट करती है और आप अपने रिलेशनशिप को एक नए पर्सपेक्टिव से देखने की कोशिश कर रहे हैं, तो एक मौका दीजिए इस रिलेशनशिप को। अपने पार्टनर के लिए एक रीडिंग बुक कीजिए, अकॉर्डिंगली आपको उनकी ब्लॉकेजेस पता लग जाएंगी, फिर उस हिसाब से आप उनके लिए कोई रेमेडी या फिर कोई हीलिंग का प्रोसेस गो थ्रू कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। एक चीज़ और, दिवाली तक हीलिंग पर 15% ऑफ है। ठीक है, अगर आपने दिवाली से पहले पहले अपनी रीडिंग बुक कर ली और बाय चांस आपकी रीडिंग बाद में शेड्यूल हुई, तब भी आपको 15% ऑफ मिलेगा। ठीक है, बुकिंग तब तक आपकी हो जानी चाहिए, तब मिलेगा वो ऑफ। और एक चीज़ और मैं यहाँ पर कहना चाहूँगी, कई लोग आ रहे हैं मैम एस्टीमेट बता दीजिए हीलिंग का। कई केसेस में तो हीलिंग की ज़रूरत भी नहीं होती है, छोटी सी रेमेडी मैं आपको बताती हूँ और वो रेमेडी अगर आप करते हैं तो डेफिनेटली आपके रिलेशनशिप में एक इम्प्रूवमेंट आपको देखने के लिए मिलती है। ठीक है, तो एस्टीमेट कुछ नहीं है, जैसे कि मैंने कहा यूनिवर्सल सॉल्यूशंस नहीं होते हैं, तो आप भी उस हिसाब से जेन्युइनली क्वेश्चंस पूछिए। ठीक है, आप रीडिंग कि कब होगी, किस हिसाब से होगी, वो चीज़ें जानना चाहते हैं आप मैसेज कीजिए, मैं आपको डिटेल में सामने से मैसेज करूंगी। ठीक है, आप मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू अपनी बुकिंग कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। आइए अब हम जानते हैं कि डिवाइन इस रिश्ते के रिगार्ड में आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए। आइए जानते हैं डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। फ्रेंड्स एंड कलीग्स का कार्ड है। द नेक्स्ट is courage का कार्ड है। The next card over here is family friends and guides का कार्ड है। The next card over here is conflict का कार्ड है and bottom of the deck पर फैमिली का कार्ड है। डिवाइन आपको ये गाइडेंस दे रहे हैं कि जिस पर्सन के साथ आप कनेक्टेड हैं, जो आपके पार्टनर हैं, इनके साथ आपका कोई ना कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन ज़रूर है। ठीक है, और इनके साथ आपकी जब भी फैमिली बने ना तो एक बहुत ही अच्छी फैमिली बन सकती है। ठीक है, तो ये पर्सन आपके लिए पहली चीज़ तो गलत नहीं है अगर आप ये दिमाग में लेकर चल रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि आपके इस रिश्ते में जो वीक बॉन्ड क्रिएट हुआ है ना, वो आपके अराउंड लोगों की वजह से हुआ है, आपके पार्टनर के अराउंड लोगों की वजह से हुआ है। तो एक दूसरे को ब्लेम करना बंद कीजिए। अगर आप इस रिश्ते को सही करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ज़्यादा अब हिम्मत की ज़रूरत है, क्योंकि आपके पार्टनर की एनर्जीज बहुत ही ज़्यादा डिप में हैं। इसके लिए आपको आपकी फैमिली से, फ्रेंड से या गाइड से गाइडेंस लेने की ज़रूरत है। अगर आपको ऐसा लगता है आपकी फैमिली में से कोई नहीं समझ सकता है या एनर्जी की जो सिचुएशन है वो आपको किसी और से गाइडेंस लेनी है तो लीजिए, बिल्कुल लीजिए, ठीक है, तभी ये कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व हो पाएगा। आप दोनों के बीच में जो ये कॉन्फ्लिक्ट है वो बहुत ज़्यादा गहरा होता चला जा रहा है। ओके, सो ये है गाइडेंस डिवाइन की तरफ से आपके लिए। सो आई होप आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके। So do share my video also. अगर आप मेरे रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरा एक और चैनल भी है soul divine journey tarot, link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस चैनल पर मैं कुछ ऐसी वीडियोस पोस्ट करती हूँ जो आपको आपकी लाइफ को चैनलाइज करने में मदद करती हैं और मैं अपनी डेली एंजलिक गाइडेंस रोज़ रात आठ बजे उस चैनल पर पोस्ट करती हूँ। सो आप प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और वहाँ पर भी बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि वहाँ के लिए भी आपको सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। उस चैनल का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So thanks for watching, see you soon.